हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे कि कैसे एक आज एक सुंदर सा Resume बना सकते हैं, कैसे एक सुंदर सा Resume हम लिख सकते हैं, उसके बारे में हम आज के क्लास में डिस्कशन करते हैं कि एक सुंदर सा Resume या Curriculum Vitae हम कैसे, सीवी जो अपना होगा वो कैसे हम लिख सकते हैं, उसके बारे में डिस्कशन करते हैं कि एक अच्छा सा बायोडाटा कैसे बनेगा। तो कुछ पॉइंट्स है जिसके जो हमें कंसिडर करना है, उसको हमें ध्यान रखना है और उसको लेके चलेंगे तो हम एक अच्छा सा Resume हम लिख सकते हैं। तो क्या पॉइंट्स है हम डिस्कस करते हैं। तो पॉइंट्स जो है वो हमें इस तरह से कुछ पॉइंट्स है कि हमें क्या करना है कि फर्स्ट में हमें अपना नाम लिख देना, अपना हमें क्या करना है नाम लिख देना कि हमारा नाम यहाँ पे मेंशन कर देंगे नेम। फिर हमारे पास जो भी डिग्री है वो मेंशन कर देंगे, जो भी हाईएस्ट दो डिग्री है, चाहे वो डॉक्टरेट की डिग्री हो सकती है या मास्टर की डिग्री हो सकती है, वो लिख देंगे यहाँ पे कि क्या है। या बैचलर की डिग्री होगा तो बैचलर की डिग्री और मास्टर की डिग्री यहाँ पे लिख देंगे। बाकी अपना कुछ डिटेल्स, कॉन्टैक्ट डिटेल्स लिखेंगे, जैसे कि ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर, जो भी हमारा परमानेंट ईमेल आईडी है और परमानेंट मोबाइल नंबर है जिसको हम रेगुलरली एक्सेस करते हैं उसको यहाँ पे मेंशन कर देंगे। फिर क्या करेंगे हम कि हमारे पास जो पिक्चर होंगे, रिसेंट पिक्चर होंगे, वो यहाँ पे फिक्स कर देंगे, यहाँ पे लगा देंगे सब। और फिर हम क्या करेंगे, जो हमारे पास जो इंस्टीट्यूशन होगा जिसमें हम स्टडी कर रहे हैं या जिससे हमारा स्टडी हो चुका है लास्टली, या जिसमें हम स्टडी कर रहे हैं, उसका एक लोगो लगा देंगे, अच्छा लगेगा, एक अच्छा इंप्रेशन आपका। फिर उसके बाद हम क्या करते हैं कि एकेडमिक डिटेल्स हम देते हैं, जो भी हमारा एकेडमिक डिटेल्स होगा वो हम इनको डिक्रीजिंग ऑर्डर में देंगे। जैसे जो हमारे पास हाईएस्ट डिग्री है, जैसे अगर हाईएस्ट डिग्री पोस्ट डॉक की है या किसी का हाईएस्ट डिग्री क्या है, पीएचडी की डिग्री है, तो हम पहले, पहले पीएचडी डिग्री देंगे। फिर अगर हमारे पास मास्टर्स की डिग्री है तो मास्टर्स की डिग्री दे देंगे। अगेन हमारे पास अगर बैचलर डिग्री है तो बैचलर डिग्री मेंशन कर देंगे कि बैचलर डिग्री क्या है। फिर हम क्या करेंगे, क्लास ट्वेल्थ का, फिर क्लास टेंथ हम मेंशन कर लेंगे। बाकी जो भी स्पेशलाइजेशन है, जैसे किसी का सिविल इंजीनियरिंग है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, इंजीनियरिंग है, साइंस हो सकता है, मेडिकल हो सकता है, या जो भी डिटेल्स होंगे हम क्या करेंगे यहाँ पे मेंशन कर देंगे। जो हमारा इंस्टीट्यूशन था, respective institution for that study, study करने के लिए, उसको हम मेंशन कर देंगे कि क्या इंस्टीट्यूशन है हमारे पास। जो भी हमारे बोर्ड होंगे वो बोर्ड को भी मेंशन कर देंगे। बाकी जो हमारा अचीवमेंट होगा, स्कोरिंग जो होगा, वो स्कोर यहाँ पे या तो परसेंटेज में या ग्रेड पॉइंट में हम क्या करेंगे, सीजीपीए में हम मेंशन कर देंगे। जो ईयर होगा, पासिंग ईयर होगा, उसको हम मेंशन कर देंगे। और इस तरह से हम क्या करते हैं, पहला जो हमारे पास कॉलम है, पहला जो हमारे पास है एकेडमिक डिटेल्स, उसको फिल कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या है कि थीसिस डिटेल्स है। तो जैसे थीसिस डिटेल्स में हम क्या करते हैं, जो भी हमने डॉक्टरेट, मास्टर्स या बैचलर की डिग्री ली है, उसका जो थीसिस होता है, जो भी प्रोजेक्ट आपने किया है, वो प्रोजेक्ट का जो डिजर्ट, डिजर्टेशन होगा उसका टाइटल यहाँ पे लिख देंगे, डिजर्टेशन का टाइटल यहाँ पे लिख देंगे, और कौन सा ईयर आपने उस थीसिस को डिफेंड किया है, उस थीसिस का डिफेंड हम यहाँ पे मेंशन कर देंगे।
तो इससे हम क्या करते हैं कि ये कुछ स्टेप्स है जो हमने बनाया है। फिर आगे चलते हैं कि और क्या हो सकता है हमारे पास बनाने के लिए, Resume में क्या कंसिडर करना होगा। तो Resume में और हमें क्या कंसिडर करना होगा, जैसे हमारे पास पीएचडी की डिग्री कुछ डेट्स होते हैं। अगर आपने पीएचडी की डिग्री ली है तो पीएचडी की डिग्री में बहुत सारे डेट्स होती हैं, या मास्टर्स की डिग्री ली है तो मास्टर्स की डिग्री में भी बहुत सारे डेट्स होते हैं। उस डेट्स को आपको क्या करना है, मेंशन करना है। जैसे कि कि थीसिस का आपने सिनॉप्सिस कब दिया है उसका डेट आपको लिखना होगा। आपने थीसिस कब सबमिट किया है तो उसका डेट आपको मेंशन करना है। आपने थीसिस कब डिफेंड किया है तो उस थीसिस का डिफेंड करने का डेट देना होगा आपको। अगर आपने, अगर आपका डिग्री कब, आपका कॉन्वोकेशन कब हुआ है उस डेट को आपको लिखना है। तो वो डिग्री अवार्ड जब होती है आपका, वो कॉन्वोकेशन का डेट हम लिखते हैं। फिर आगे आपको जो आपके Resume में जो कंसीडर करना होगा, जैसे क्या कि क्या आपने कोई एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क किया है। अगर आपने कोई एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क किया है तो उस एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क का हम डिटेल्स यहाँ पे ऐड करेंगे कि जो भी आपने एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क किया है उसका डिटेल्स यहाँ पे लिखेंगे। मान लीजिए किसी ने आपका, जैसे किसी ने कोई अगर स्टूडेंट है तो अगर उसने स्टूडेंट यूनियन का काम किया है, उसने अगर वॉलंटियर किया है, हॉस्टल का, हॉस्टल का कुछ मेंबर रहा होगा, स्टूडेंट स्टूडेंट अफेयर्स का, सैक का अगर कुछ स्टूडेंट एक्टिविटी सेंटर का कुछ मेंबर्स हैं स्टूडेंट, तो उनको हम लिखते हैं। या अगर आपने कहीं पहले जॉब किया उसके बाद आप Resume बना रहे हैं, तो अगर आपने कहीं हेड ऑफ डिपार्टमेंट है, कहीं पे आपका कोई वार्डन है, कोई अगर आपके पास एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट है जिसको आपने हैंडल किया है, तो उसके डिटेल्स आप दे सकते हैं कि आपने कौन सा पोस्ट हैंडल किया है, क्या ऑर्गेनाइजेशन था और क्या ड्यूरेशन था, आपने जो पोस्ट हैंडल किया था उसका ड्यूरेशन क्या था। फिर हम क्या करते हैं, अगर आप ट्यूटर थे, इससे पहले कोई सब्जेक्ट अगर आपने टीच किया है तो सब्जेक्ट्स के डिटेल्स भी आप ऐड कर सकते हैं अपने Resume में। अगर आपने कहीं स्कॉलरली विजिट किया है किसी प्रोजेक्ट पे, आपने अगर काम किया है, तो अगर आपने अगर एज ए जी आर एफ आपने किसी प्रोजेक्ट पे काम किया है या फॉर शॉर्ट ड्यूरेशन आपने दो महीने तीन महीने के लिए किसी प्रोजेक्ट पे अगर आपने काम किया है तो उस प्रोजेक्ट को भी आप, उस प्रोजेक्ट के एक्टिविटी को भी आप क्या कर सकते हैं, अपने Resume में ऐड कर सकते हैं। उस प्रोजेक्ट का आप नाम लिख सकते हैं। फिर क्या करेंगे आप, जो ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पे आपने उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट किया है उसको लिख सकते हैं। फिर क्या ड्यूरेशन था प्रोजेक्ट का उसको आप ऐड कर सकते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स थे हमने डिस्कस किया है। अभी कुछ और पॉइंट्स है जो हम आगे डिस्कस कर रहे हैं कि और क्या पॉइंट्स हो सकते हैं आपके Resume में। तो आगे कुछ बात आती है पब्लिकेशन का कि आपके, आपने क्या अगर क्या आपने कोई पब्लिकेशन किया है, क्या आपने कोई इंटरनेशनल पब्लिकेशन किया है, इंटरनेशनल आपने एस सी आई या स्कोपस जर्नल पब्लिश किया है, तो उसके बारे में डिटेल आप ऐड कर सकते हैं कि कौन कौन से ऑथर्स थे, उसका क्या टाइटल था उस जर्नल का जो आप जर्नल पब्लिश किए हैं, उस पब्लिश जर्नल का क्या टाइटल था उसको आप यहाँ पे इसको इनको कंसिडर लिख सकते हैं, मेंशन कर सकते हैं। वो जो जर्नल आपने पब्लिश किया उस जर्नल का क्या नाम है उसको आप यहाँ पे लिख सकते हैं। और कंसिक्वेंटली अगर आपने उसका ईयर क्या है वो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं, जो आपका जर्नल है उसका ईयर क्या है, इंपैक्ट फैक्टर क्या है उस जर्नल का, जर्नल का एच इंडेक्स क्या है और उस जर्नल का क्यू वैल्यू क्या है, उसको भी आप यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं कि जर्नल का क्यू वैल्यू क्या है, वो यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं कि क्या है जर्नल का क्यू वैल्यू। एच इंडेक्स क्या है वो भी इंक्लूड कर सकते हैं आप। ये इम्पैक्ट फैक्टर, एच इंडेक्स और क्यू वैल्यू क्या है, ये हम आगे की क्लास में, आगे के लेक्चर में आपको डिस्कस करेंगे डिटेल में कि इम्पैक्ट फैक्टर क्या है, एच इंडेक्स क्या है और क्यू वैल्यू क्या है, और ये हम कैसे देख सकते हैं किसी जर्नल का कि क्या है उसका एच इंडेक्स, इम्पैक्ट फैक्टर और क्यू वैल्यू, और भी बहुत सारे एस जी I score क्या है, तो वो हम देख सकते हैं, हम वो हम डिस्कस करेंगे आगे की क्लास में। अगर आपने कोई इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस किया है या नेशनल कॉन्फ्रेंस किया है तो उसको भी आप कंसीडर कर सकते हैं अपने Resume के अंदर। उसमें क्या करना होगा आपको, उसके ऑथर्स के नाम लिख सकते हैं, टाइटल लिख सकते हैं आपका, वो कॉन्फ्रेंस कहाँ पे, कॉन्फ्रेंस का नाम क्या था, वो कॉन्फ्रेंस कहाँ पे हुआ, कंडक्ट हुआ था और उसका क्या डेट था, क्या ड्यूरेशन था, वो आप लिख सकते हैं। ऑथर्स के नाम, जो भी आपके जो पेपर सबमिट करेंगे कॉन्फ्रेंस पेपर, उसमें ऑथर्स के नाम लिखेंगे आप, जो भी जितने जो भी आपका टाइटल होगा उस कॉन्फ्रेंस पेपर का उसको आप लिख सकते हैं, क्या कॉन्फ्रेंस का नाम है उसको लिख सकते हैं आप, वेन्यू कहाँ पे है वो लिख सकते हैं, जो भी आप मल्टीपल्स यूज कर इंसर्ट कर सकते हैं जितने भी आपने मेंशन किया है। फिर नेक्स्ट आप अगर आपने कोई बुक चैप्टर पब्लिश किया है तो उस बुक चैप्टर का डिटेल्स भी आप ऐड कर सकते हैं कि आपने कितने बुक चैप्टर पब्लिश किया, उसको उसमें क्या कौन कौन से ऑथर्स थे, उस बुक का टाइटल क्या था या उस चैप्टर का टाइटल क्या था, बुक का टाइटल क्या था, उसका पब्लिशर कौन था और कब आपने पब्लिश किया है, उसके बारे में डिटेल्स आप ऐड कर सकते हैं। तो ये सब पॉइंट्स आप ऐड कर सकते हैं अपने Resume के अंदर। अपने Resume को इम्प्रेसिव बनाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, ये सब पॉइंट्स ऐड कर सकते हैं। और क्या ऐड कर सकते हैं हम डिस्कस करते हैं आगे। आप अपने Resume के अंदर अगर आपने कोई बुक चैप्टर पब्लिश किया है उसको तो ऐड कर ही सकते हैं। क्या आपने कोई अवार्ड्स लिखा है, अवार्ड्स अचीव किया है, अवार्ड्स रिसीव किया है, उसको भी आप ऐड कर सकते हैं। क्या आपने कोई कॉन्फ्रेंस अटेंड किया है तो उसका में आपको बेस्ट पेपर अवार्ड मिला है, बेस्ट पोस्टर अवार्ड मिला है आपको, आपने कोई और अवार्ड जीता हो, अगर आपने कोई अच्छा खेल खेला हो तो क्या आपने कोई खेल में एक चैंपियन बना है, आपने गोल्ड मेडल, सिल्वर मेडल या ब्रॉन्ज मेडल आपने अचीव किया है। अगर आपने कोई एक पोस्ट, एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट लिया है तो क्या उस पोस्ट के लिए कोई आपको मेडल, आपको अवार्ड दिया गया है, उसको आप ऐड कर सकते हैं अपने Resume के अंदर, अपने सीवी के अंदर आप ऐड कर सकते हैं उसको। तो किसने क्या था उस टाइटल, किसने दिए आपको और कब दिया गया, उसको आप लग सकते हैं। और भी चाहें तो कुछ डिटेल्स आप ऐड कर सकते हैं उसके बारे में। क्या आपने कोई पेटेंट फाइल किया है, क्या आपने कोई पेटेंट रिसीव किया है, सबमिट किया है, उसके बारे में भी आप डिस्कशन कर सकते हैं, उसके बारे में भी आप ऐड कर सकते हैं कि उसका टाइटल क्या है, आपने कब सबमिट किया है, कब आप उसको रिसीव किए पेटेंट का, पेटेंट नंबर, और आप उसका पेटेंट का यहाँ पे नंबर भी ऐड कर सकते हैं कि उसका नंबर क्या है, पेटेंट का क्या नंबर है, वो नंबर भी आप ऐड कर सकते हैं यहाँ पे। कितने पेटेंट्स आपने लिया है सीक्वेंस में आप ऐड कर सकते हैं। ईयर के आप डिक्रीजिंग ऑर्डर में या इंक्रीजिंग ऑर्डर में आप चल सकते हैं यहाँ पे।
तो ये सब पॉइंट्स है जो आप ऐड कर सकते हैं अपने Resume के अंदर। और कुछ पॉइंट्स हम डिस्कस करते हैं जो आप अपने Resume के अंदर ऐड कर सकते हैं। जैसे कि हो सकता है कि आप अपने Resume में ऐड कर सकते हैं कि क्या आपने कोई बुक पब्लिश किया है, तो उस बुक में कौन कौन से ऑथर थे, उस बुक का क्या टाइटल था, बुक का पब्लिशर कौन था और बुक का पब्लिश आपने किस ईयर ईयर में पब्लिश किया, उस बुक का ईयर का ईयर ऑफ पब्लिकेशन क्या है, उसको भी आप ऐड कर सकते हैं अपने Resume के अंदर। क्या आपने कभी कोई प्रेजेंटेशन दिया है, कोई टॉक दिया है, तो अगर आपने कोई प्रेजेंटेशन दिया है, कोई टॉक दिया है, तो उसको भी आप अपने Resume के अंदर आप ऐड कर सकते हैं। तो उसका टाइटल क्या था, आपने जो प्रेजेंटेशन दिया उस प्रेजेंटेशन का टाइटल क्या था, वो किसने ऑर्गेनाइज किया था, कोई क्या कौन सा इंस्टीट्यूशन था जो ऑर्गेनाइज किया था, क्या ड्यूरेशन था, मतलब कब आपने प्रेजेंट किया है, कितना टाइम प्रेजेंट किया है, वो वो नहीं मेंशन करना है, कब आपने प्रेजेंट किया है उसकी बात करनी है आप। क्या आपने कोई प्रोजेक्ट किया है, कोई आपने प्रोजेक्ट कंप्लीट किया है, प्रोजेक्ट आपने कोई गाइड किया है, कोई आपने प्रोजेक्ट लिया है, गेन किया है, प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट आपने अवार्ड किया है, उसको भी आप मेंशन कर सकते हैं। क्या आपने कोई डेवलपमेंट प्रोग्राम किया है, अगर आप फैकल्टी हैं तो क्या आपने कोई फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम किया है, उसके बारे में भी आप ऐड कर सकते हैं अपने Resume के अंदर में, उसका टाइटल देना होगा। तो उस वो जो डेवलपमेंट प्रोग्राम था वो कौन ऑर्गेनाइज किया था, उसका ड्यूरेशन क्या था, आप ऐड कर सकते हैं अपने Resume के अंदर। और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आप अपने Resume के अंदर ऐड कर सकते हैं, वो पॉइंट्स हो सकते हैं आपका कि क्या आपने कोई सॉफ्टवेयर का ट्रेनिंग ली है, अगर आपने हाँ सॉफ्टवेयर का ट्रेनिंग ली है तो उसको भी ऐड कर सकते हैं आप। क्या आपके पास टू डी ड्राइंग का कोई नॉलेज है, क्या आपके पास थ्री डी ड्राइंग का कोई नॉलेज है, क्या आपको मैशिंग करने का कोई नॉलेज नॉलेज है, कोई एनसी सॉफ्टवेयर का, कोई आपको एनालिसिस सॉफ्टवेयर का नॉलेज है, उसको आप ऐड कर सकते हैं अपने Resume के अंदर। क्या आपको कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती है, उसको भी आप ऐड अपने आप अपने Resume के अंदर ऐड कर सकते हैं आप। क्या आपके पास ऑफिस में माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का वर्किंग नॉलेज है, तो उसको भी आप अपने Resume के अंदर ऐड कर सकते हैं। आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे काम करना आता है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट पे काम करना आता है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पे आता है, विजियो पे आता है, तो आप ऐड कर सकते हैं। क्या लेवल है आपका, जो आपको जो नॉलेज है उसका लेवल क्या है, मीडियम है, बेसिक है या एडवांस लेवल है, वो आप ऐड कर सकते हैं। क्या आपने कोई वर्कशॉप को पार्टिसिपेट किया है, तो उसको भी आप अपने Resume के अंदर ऐड कर सकते हैं। क्या आपने कोई वर्कशॉप अटेंड किया है तो उसको भी आप ऐड कर सकते हैं, तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं कि वो क्या टाइटल था वर्कशॉप का, किसने ऑर्गेनाइज किया था, कौन कौन सा इंस्टीट्यूशन था, कौन सा आईआईटी था, कौन सा एनआईटी था, क्या ड्यूरेशन था उस वर्कशॉप का, वो आप ऐड कर सकते हैं। क्या आपने कोई कोर्स पार्टिसिपेट किया है तो उस कोर्स के पार्टिसिपेशन का भी आप टाइटल ऐड कर सकते हैं। कि आपने कौन सा कोर्स अटेंड किया है उसको भी आप क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। तो कोर्स जो आपने पार्टिसिपेट किया है वो भी ऐड कर सकते हैं आप अपने Resume के अंदर कि आपने जो कोर्स अटेंड किया है वह कोर्स कौन सा है, उस कोर्स का टाइटल क्या है, वो जो कोर्स आपने अटेंड किया उसका टाइटल क्या है, किसने ऑर्गेनाइज किया था उस कोर्स को और ड्यूरेशन क्या था उस कोर्स का, वो भी आप ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट जो आप ऐड कर सकते हैं अपने Resume के अंदर, वो क्या कर सकते हैं आप अपने Resume के अंदर। Resume के अंदर जो आप अपने ऐड कर सकते हैं वो है क्या कि आप ऐड कर सकते हैं कि क्या आपने कोई वॉलंटियर वर्क किया है, क्या आपने कोई काम किया है, कोई कॉन्फ्रेंस आपके यहाँ पे कोई ऑर्गेनाइज, आपने जिस ऑर्गेनाइजेशन में थे, जिस इंस्टीट्यूट में थे, क्या वहाँ पे कोई कॉन्फ्रेंस हुआ, कोई सिंपोजियम हुआ, क्या आपने उस, उसमें एज ए पार्ट वॉलंटियर आपने क्या आपने उसमें कुछ काम किया, क्या उसका सर्टिफिकेट है वो भी आप ऐड कर सकते हैं, उसका टाइटल दे सकते हैं, किसने कौन सा इंस्टीट्यूट में आपने उसमें पार्टिसिपेट किया है, क्या ड्यूरेशन था उस कोर्स का, उसको भी आप ऐड कर सकते हैं। क्या आपने कोई एग्जीबिशन विजिट किया है, नेशनल या इंटरनेशनल कोई एग्जीबिशन विजिट किया है, तो उसके बारे में भी डिटेल में डिस्कशन स्टडी आप डिटेल में उसका आप अपने Resume के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं, क्या उसका टाइटल क्या था, कौन ऑर्गेनाइज किया था उस एग्जीबिशन को, कहाँ ऑर्गेनाइज हुआ था और उसका ड्यूरेशन क्या था। तो इस तरह से कुछ पॉइंट्स हमने डिस्कस किया है जो कि आप क्या कर सकते हैं अपने Resume के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं और आप अपने Resume को इम्प्रेसिव बना सकते हैं और वो किसी भी जॉब प्रोवाइडर के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। आपका उसको आपके आपका Resume जो होगा, जो अपने के जॉब पर जॉब प्रोवाइडर होगा उस पर इम्प्रेशन देगा। फाइनली आप ऐसा लिख सकते हैं कि हाँ, हमारा जो हमने पॉइंट्स लिखे हैं वो सब सही है, उसमें कुछ गलत नहीं है। कुछ आपके जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स है वो भी इस कोट्स में लिख सकते हैं और फाइनली आप, आप क्या, क्या करेंगे, नाम और डेट देके आप क्लोजिंग दी पॉइंट्स दे सकते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स थे जो हमने डिस्कस किया आज की क्लास में, आज के लेक्चर में, कि क्या आप, आपको क्या कंसीडर करना चाहिए, क्या कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। इसके अलावा भी बहुत पॉइंट्स है जो हमने हो सकता है मिस कर दिया है, बट आप इस तरह से एक अच्छा Resume, इंप्रेसिव Resume, एक एक्सेलेंट Resume आप बना सकते हैं, जो आपको जॉब, जॉब आपको फाइंड आउट करने में आपको ईजी होगा, जिसको, जिसका हेल्प से आप बहुत ईजिली जॉब फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आज का लेक्चर यहीं पे क्लोज करते हैं। Thank you so much for attending this lecture and see in the आपको in the next lecture. Thank you so much.